एक सिंगर को दस थाट बारह पिच हारमोनियम पर बजाना और गाना आना कितना ज़रूरी है, या अगर हारमोनियम नहीं भी बजाता है तो भी क्या दस थाट या बारह Pitches की नॉलेज लेना उसके लिए इम्पोर्टेंट है या नहीं, इस पर आज मैं पूरी चर्चा करने जा रहा हूँ। वैसे तो कई वर्ष पहले मैंने एक वीडियो दिया था इस पर, मगर मैं सोच रहा हूँ आज फिर कुछ इसमें नई बातें भी ऐड करके एक नया वीडियो बनाया जाए हमारी नई जनता के लिए। तो पूरा वीडियो देखिए और जानिए कि दस थाट और बारह पिच की जानकारी और उन्हें पहचानना कितना ज़रूरी है।
गर शराब पियो, गर शराब पियो, बढ़िया पियो।
हर वॉइस के अनुसार अलग अलग Pitches होते हैं, हर वॉइस अलग सुर से गाती है, जिसको हम अक्सर कहते हैं कि भाई आपका पिच क्या है, एक सिंगर का पिच क्या होता है, मेरा सुर क्या है, मेरा सा कैसे पहचानते हैं, ये जो सवाल आते हैं। तो इस पर तो मैं कई बार बता चुका हूँ कि एक सिंगर का पिच नहीं होता, उसकी होती है वॉइस रेंज, यानी कितना नीचा और कितना ऊंचा वो गा सकता है। यही लय में भी होता है कि एक पर्टिकुलर टेम्पो से लेकर एक पर्टिकुलर हाई टेम्पो तक, स्लो से हाई टेम्पो तक कितनी उसकी वादन की या गायन की रेंज है। ऐसा नहीं होता कि मैं तो आठ गुने तक गा सकता हूँ सिर्फ, ऐसा नहीं, आप सोलह गुना भी गा सकते हैं, अपनी ठाह तो कम करके देखिए। और यही कि मैं तो, मेरी तो पंचम तक की रेंज है, पंचम तो है, कौन से सुर का पंचम? तो ये जो सवाल आ जाते हैं कि आपकी वॉइस रेंज नहीं है, आपका तो एक पिच है, आपका कोई पिच निर्धारित नहीं होता, आप कोई भी चीज़ किसी भी पिच से गा सकते हैं, बनिस्बत कि आपकी वॉइस रेंज अच्छी है। हाँ, आप शास्त्रीय गायन करते हैं तो स्वाभाविक है कि एक राग का विस्तार कर रहे हैं तो आप मंद्र में भी जाएंगे, मध्य में भी जाएंगे, तब आप ऐसा पिच चुनते हैं जो उस राग के चलन अनुसार हाई या लो जा रहा है। यानी अगर वो राग आपकी तार सप्तक की है, उत्तरांग प्रधान है और आपकी वॉइस रेंज उत्तरांग में उतनी नहीं है, तो आप उसका पिच नीचे लेकर फिर उस राग को गाते हैं, क्योंकि उस राग का चलन तो उत्तरांग ही है, आप चलन तो बदलने से रहे हैं, या राग की जो कॉम्पोजिशन है अब वो तो वहीं खिलती है भाई, ऊंचे ही स्वरों में उसका चलन जो है वो जा रहा है, वो भाव वहीं निकल कर आ रहा है। तो आपको क्या करना होगा, उसका पिच नीचे करना होगा। तो आपका कोई निर्धारित निर्धारित पिच नहीं है, आपकी निर्धारित वॉइस रेंज है जिसे आप एक्सरसाइज से बढ़ाते रहते हैं। तो ये कुछ बातें हैं। अब थोड़ा मैं पिच और थाट को समझा दूं, उसके बाद बताऊं कि आ, पिच क्यों ज़रूरी है। वैसे तो मेरे ख्याल से आपने ये अगर वीडियो खोला है तो आपको पता ही होगा, स्वाभाविक है कि तीन प्रकार के पिच होते हैं, मिड, लो एंड हाई। अब उसे अगर हारमोनियम पर देखने जाओ तो किस तरह से है वो भी मैं बता देता हूँ। जैसे मान लीजिए ये आपकी पहली काली है और आप यहाँ से गाते हैं सा, तो सा से नी तक ये एक सप्तक बनेगा, ये आपका मिड ऑक्टेव है, मिड पिच है, सा रे ग म प ध नी। और इसके नीचे जो है ये पूरा लोअर ऑक्टेव है, लोअर पिच है आपका, सा से आप देख सकते हैं इसका साउंड कितना भारी है। और यही नी के ऊपर चले जाओ तो हाई पिच, ये पूरा हाई पिच हो गया। अब ये सा से रे तक, ये आ, सा से यानी नी से, बेसिकली नी से सा तक ये आपका लोअर ऑक्टेव, और उससे भी नीचे और ज़्यादा लोअर यानी मंद्र सप्तक और अति मंद्र सप्तक। और ये आपका अगर तार सप्तक है तो इसके नी के ऊपर जो जाएगा वो अति तार सप्तक है। ये आप इतना तो जानते ही होंगे सप्तक और Pitches के बारे में। तो मिड पिच, लो पिच और हाई पिच, ये तो पिच हो गया, ठीक है। अब आ जाते हैं कि अलग अलग बारह पिच क्या क्या हैं। तो बारह पिच जान लेना ये ज़रूरी है। पिच यानी आपका रूट नोट सा, जिसे हम कहते हैं, जैसा कि ये है। अब अगर ये सा है तो ये आपका, अब इसे ये नहीं कहूंगा कि ये मिड ऑक्टेव है या मिड पिच है, हाँ मिड ऑक्टेव कह देंगे सा से नी, लेकिन पिच मिड है ये नहीं कहेंगे क्योंकि ये डिफर करेगा वॉइसेस के लिए। अब जैसे मेल वॉइसेस हैं, जो अडल्ट मेल वॉइसेस हैं, उनके लिए तो ये मिडल है, लेकिन यही जो फीमेल वॉइसेस हैं जो चौथी या पांचवी से गाती हैं, यानी बच्चे और चौथी काली पांचवी काली से गाने वाली महिलाएं और लड़कियां, उनके लिए तो पहली काली एक ऊंचा पिच है, ठीक है। तो ये तो सब्जेक्टिव है, रिलेटिव है बात कि किसके लिए कौन सा ऊंचा है, किसके लिए कौन सा नीचा है पिच, ठीक है। तो बारह पिच कैसे होते हैं? पहला काला सुर क्योंकि हारमोनियम का यही होता है तो इसीलिए इसे पहली काली कहते हैं। दूसरा काला सुर होता है, तीसरा काला ये होता है, चौथा ये और पांचवा ये। तो पांच काले सुर हो गए और नीचे सात सफेद होते हैं, पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, छठा, सातवां, ये सात सफेद। तो सात सफेद और पांच कालों के साथ बारह सुर का कॉम्बिनेशन बनता है। अब ये जो बारह सुर हैं, अब स्वाभाविक है कि ये छह यहां ना होके ये छह यहां माने जाते हैं। अब ये कैसे हो गया कि इनकी जो वॉल्यूम है, इनकी जो इनका जो पिच है वो बहुत ज़्यादा नीचे हो गया अगर आप पहली सफ़ेद से लेते हैं, क्योंकि उसमें फिर सा से सा तक तो चले जाओगे, उसके नीचे नहीं जा पाओगे, और कई बार तो ये सा भी नहीं लगेगा, वो वॉइस के अकॉर्डिंग आपका सा यही लगेगा, है ना। फीमेल्स जो हैं वो भी इसी सा को अगर पहली सफ़ेद गाएंगी तो यहीं से गाएंगी, तो इसीलिए पहली सफ़ेद, पहली काली, दूसरी सफ़ेद, दूसरी काली और तीसरी काली, तीसरी सफ़ेद उमूमन यहीं मानी जाती हैं। चौथी सफ़ेद भी यहीं होती है, ठीक है, लेकिन कई फीमेल अगर चौथी सफ़ेद से गाएंगी तो वो यहाँ से भी गा सकती हैं। और तीसरी साढ़े तीन, चार, साढ़े चार, पाँच, साढ़े पाँच, ये छः यहाँ आएंगे वॉइस के अकॉर्डिंग, वरना तीसरी इसको भी मान सकते हो, चौथी इसको भी मान सकते हो, पांचवी इसको भी मान सकते हो, ऊपर वाली को भी मान सकते हो, लेकिन फीमेल फिर वहां से नहीं गा पाएंगी। वहां से मेल पांचवी अगर कोई गाना चाहे, और वो भी टीप की गायकी जो ज़्यादातर फोक या वैसी गायकी होगी, शास्त्रीय संगीत की नहीं। शास्त्रीय संगीत से अगर कोई चौथी काली से गा रहा है तो वो चौथी काली यहीं होगी। क्यों? क्योंकि राग का विस्तार होगा तीन सप्तक में, वो ये चौथी काली नहीं होगी। वो ये चौथी काली तभी हो सकती है ऊंची वाली। ये देख ली, साउंड का फर्क है थोड़ा सा, ये भारी चौथी है, ये पतली है, ये और पतली है, ठीक है। और ये पांचवी, ये ऊंचा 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 जाता जा रहा है, तो इसी वजह से ये यहाँ पर होती हैं कि वो निचली वॉइस है उनके अकॉर्डिंग। अब कई लोगों को ये भी कंफ्यूजन हो जाता है कि भैया वो फीमेल पिच हैं तो वो तो क्या बोलते हैं, उनकी तो आवाज़ पतली है तो वो तो ऊंचा गा रही हैं, जबकि ऐसा कुछ नहीं, वो गा यहीं से रही हैं, तीसरी चौथी पांचवी, ज़्यादातर ज़्यादातर यहीं से गाती हैं अगर शास्त्रीय संगीत गा रही हैं। अगर फिल्मी गाने गा रही हैं तो हो सकता है वो उनका पहली काली भी पिच हो सकता है, दूसरी काली भी हो सकता है। जैसा कि मैंने बताया कि अकॉर्डिंग टू the composition, उसके अकॉर्डिंग और उनकी वॉइस रेंज, इसका पैरेलल एक पिच निकाला जाता है कि वो बीच का कौन सा एक रास्ता है, ठीक है। तो ये कुछ पिच की नॉलेज हो गई। ऐसे ही थाट होते हैं, थाटों पर पूरी डिटेल चर्चा मैंने एक वीडियो में करी हुई है, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां देख लीजिएगा कि दस प्रकार के थाट होते हैं। शुद्ध कोमल तीव्र स्वरों को मिलाकर हिंदुस्तानी पद्धति के अनुसार पंडित विष्णु नारायण भातखंडे जी ने हमारे दस थाटों का निर्माण किया जो रागों को कैटेगराइज करने के लिए बनाए गए। ये अभी थोड़ा सा ग्लिम्स उसकी नॉलेज दे रहा हूँ। ये क्यों ज़रूरी है? क्योंकि आगे जितने भी गाने आप गाते हैं उनमें शुद्ध कोमल तीव्र स्वरों का ही प्रयोग होता है, इसी ही लिए आपको ये राग व थाट सीखना बेहद ज़रूरी है। और यही नॉलेज पिच के लिए भी कि कोई भी गाना किसी भी पिच से हो सकता है और किसी भी थाट या राग में हो सकता है। थाट में तो नहीं होगा, लेकिन उसका स्वरूप, उसका जो स्केल है वो एक थाट बन रहा होगा। कई बार ये भी होता है फलां राग में नहीं होता है, भाई शुद्ध राग ही नहीं है तो कैसे कह दोगे कि ये किसी राग में है? तो आप कह देते हो कि उस थाट या उस अंग का ये गाना लग रहा है, कि ये बिलावल थाट का लग रहा है, यानी बिलावल अंग का लग रहा है। इसका मतलब ये नहीं कि बिलावल थाट का गाना है, और राग बिलावल का भी नहीं है क्योंकि शुद्ध बिलावल उसमें नहीं है, मिश्र है। तो कई बार लाइट में तो यही होता है ना कि मिश्रित इस्तेमाल होते हैं। तो इस वजह से आपको पिच और ये थाटों की नॉलेज लेना बेहद ज़रूरी है। भले ही आप गा कर लीजिए या हारमोनियम के साथ बजा कर लीजिए, वो आपके ऊपर है। अब हारमोनियम पर यह चीज़ मास्टर कितनी होनी चाहिए, इस पर मैं एक सेपरेट वीडियो दूंगा जिसमें मैं समझाऊंगा कि एक सिंगर को, एक गायक को हारमोनियम, तबला, नृत्य या अन्य कोई भी जो विषय है उसकी कितनी नॉलेज या एक साज पर कितनी महारत ज़रूरी है और या नहीं है, उस पर मैं सेपरेटली समझाऊंगा। इस बार मैं उस सिर्फ थाट और पिच का ही टॉपिक कवर कर रहा हूं कि आपको बारह पिच इस वजह से ज़रूरी हैं कि कोई सा भी गीत किसी भी पिच से हो सकता है जो आप ओरिजिनल सुनते हैं किसी का गाया हुआ। अब मान लीजिए एक बार तो उस आपने उस पिच पे गाने की कोशिश करी, तो स्वाभाविक है कि बारह पिच की नॉलेज लेने का मतलब ये नहीं है कि बारह पिच से आप गाने लग जाओगे। ऐसा बिल्कुल नहीं होगा कि आपकी वॉइस रेंज इतनी बढ़ गई कि आप बारह के बारह पिच लगा रहे हो गले से, ऐसा तो नहीं हो सकता। आप लिमिटेड होंगे, तीन से चार पिच मैक्सिमम होते हैं एक सिंगर के मान लीजिए, या फिर उसको उसकी वॉइस रेंज अच्छी हो तो वो ज़्यादा भी Pitches से गा सकता है, वो बारह से भी गा सकता है, ऐसा ज़रूरी नहीं है। लेकिन हर चीज़ तो नहीं गा पाएगा ना। बारह से हो सकता है किसी एक पिच से वो एक सप्तक तो लगा सकता है, लेकिन उसके ऊपर नहीं जा सकता। अगर कोई गाने की कॉम्पोजिशन ही डेढ़ सप्तक की है और उसमें डेढ़वां सप्तक जो है यानी वो एक के ऊपर है, तार सप्तक का उपयोग है, तो वो फलां पिच से नहीं गा पाएगा। तो ये जो नॉलेज है, ये जो गणित है कि आज मैं इसी गाने को यहाँ से गाऊँ, इसी गाने को यहाँ से गाऊँ, उसका पिच बदल दूँ, तो वो कैसे हो पाएगा? आपके गले के हाल अनुसार। मान लीजिए आपका गला आज नहीं चल रहा, उतना ऊंचा नहीं जा रहा, आपकी वॉइस रेंज लिमिट हो गई है, तो क्या करोगे? तुरंत उसका पिच बदल लिया। और पिच बदलने के लिए वैसे तो आप गाकर भी बदल सकते हो, स्वाभाविक है, लेकिन अगर आपके हाथ में साज है और आप साज की मदद से गा रहे हो तो आपको स्केल चेंजर पर निर्भर होने की ज़रूरत नहीं, स्केल चेंजर नाम की बैसाखी आपको लेने की ज़रूरत नहीं। फिर आप स्केल चेंजर का इस्तेमाल सिर्फ उसके साउंड क्वालिटी के लिए करेंगे और उसकी जो कीज़ हैं उसकी सॉफ्टनेस के लिए करेंगे, उसकी बिल्ड क्वालिटी के लिए करेंगे, है ना, उसकी साउंड और उसकी रीड उसके लिए करेंगे, उसके लुक के लिए करेंगे भले ही, लेकिन स्केल चेंजर का इस्तेमाल आप स्केल चेंज करने के लिए नहीं करेंगे, क्योंकि आप खुद एक स्केल चेंजर बन चुके हैं। आप इतने सक्षम हैं कि आप कहीं से भी बजा गा सकते हैं, है ना। क्योंकि उम्र के साथ साथ धीरे धीरे, मान लीजिए अगर आप साज के साथ ही गायकी कर रहे हैं तो आपका गला एक हद तक ही चलेगा। जैसे कई मैं स्टूडेंट्स को देखता हूँ जो चौथी और पहली से बजाना जानते हैं, लेकिन उनकी आवाज़ ही नहीं जा रही है उतनी ऊंची। फिर मैं उन्हें कहता हूँ कि चलिए तीसरी काली से गाएंगे, तो अब स्वाभाविक है कि मेरे साथ अगर वो नहीं गा पा रहे हैं, स्वर ज्ञान उन्हें वैसे नहीं है, तानपुरे पर वो नहीं गा पा रहे हैं, तो मैं कहता हूँ कि चलिए एक साज के साथ गा कर देखिए, सारे गमा प धनी सा। अब वो साज के साथ गाएं कैसे भैया, उनको तो तीसरी से बजाना ही नहीं आता या और किसी दूसरे पिच से बजाना ही नहीं आता, तो वहाँ आ जाती है बाधा कि इस वजह से हम जो Sangeet Pravah World का सिलेबस है, जो मेरे पिता गुरु Pandit Avadhkishor Pandey जी का सिलेबस है, वो यही बोलता है कि आप दस थाट के साथ साथ बारह पिच भी सीखिए। अब कैसे हो जाता है? आप पहली काली से यहाँ से आप सा रे ग म प ध नि सा सा नि ध प म ग रे सा बजाते हैं। यही काम आप यहाँ से भी करते हैं दूसरी काली से, सा रे ग म प ध नि सा सा नि ध प म ग रे सा। यही काम आप यहाँ से भी कर सकते हैं तीसरी काली से। अब वो आप चाहें तो यहाँ बजाएं या फिर जो भी आपके गाने अनुसार है, ठीक है। तो इस वजह से हम अलग अलग थाट अलग अलग पिच से बोलते हैं। जैसे कि मान लीजिए पांचवी है, पांचवी से मैं भैरवी बजा रहा हूं, तो ये चीज मुझे यहां से भी आनी चाहिए, दूसरी सफेद से भी। तो अलग पिच से भी मैंने वही थाट बजा दिया। अब कोई सा भी गाना है मैं अलग अलग Pitches से बजा सकूं। मान लीजिए ये मोह मोह के धागे मैं आप ही आपको एफ शार्प से बजा के सुना रहा हूं, यही मैं अगर आप चाहूं यहां से बजा दिया, यही अगर फला पिच दो मिनट में उसका एक सेकंड नहीं लगा आपको पिच बदलने में। तो ये सहूलियत आपको हो जाती है कि यहाँ से नहीं तो यहाँ से, यहाँ से नहीं तो यहाँ से। और हारमोनियम सीख रहे हैं तो उसका एक फ़ायदा है, किसी को अकम्पनी करोगे तो अकम्पनी करोगे तो स्वाभाविक है आपके पास पिच की नॉलेज है, तो फलां व्यक्ति किसी भी पिच से गा रहा हो आप तुरंत उसकी संगत कर सकते हैं।
तो ये कुछ बातें हैं, इस वजह से थाट और पिच ज़रूरी है, क्योंकि इस दुनिया में अलग अलग प्रकार के गीत बन रहे हैं, अलग अलग गायकों ने गाए हुए हैं, तो अगर उन्हें आपको सीखना है तो थाट और पिच की नॉलेज होनी बेहद ज़रूरी है, क्योंकि उन लोगों ने तो किसी भी पिच और किसी भी थाट से गाया हुआ हो। फिर मूर्छना, ग्राम, इस सब का भी इस्तेमाल होता है, कॉर्ड्स, इन सब का इस्तेमाल होता है। तो आप सोचते हैं यार ये कैसे समझेंगे टॉपिक्स, और ये टॉपिक्स शास्त्रीय संगीत में तो हैं ही हैं, साथ ही साथ आपके लाइट म्यूजिक में भी हैं। और लाइट म्यूजिक में किस तरह से ये उपयोग होकर निकल जाते हैं हमें मालूम ही नहीं चलता, क्योंकि हम थाट और पिच के बारे में नहीं जानते। तो इस वजह से इन सारी चीज़ों की जानकारी होना बेहद ज़रूरी है। थोड़ा लंबा काम है। एक पिच से आप कई सारे अलंकार गाते हैं, क्योंकि उमूमन आप उसी पिच से गाते हैं, तो आपका वो पिच मास्टर हो जाता है। आप पहली काली से बहुत अच्छा बजा सकते हैं, बिलावल, भैरवी, कल्याण, हर थाट बजा सकते हैं, लेकिन कोई दूसरा पिच नहीं। अब क्या होता है, मैं एक छोटी सी बात बोल के यहाँ इस वीडियो को एंड करूँगा। मेरे साथ क्या हुआ, जब मैंने ये पिच और थाट सीखे, स्वाभाविक है कि मेरे पास एक ऐसी सुविधा थी कि मेरे पास संगीत का माहौल रहा है हमेशा। यानी मैंने अलग अलग कलाकारों की संगत करी, अलग अलग लोगों के साथ बजाया है, अलग अलग स्टूडेंट्स को अकम्पनी किया है, अलग अलग जॉनर में हारमोनियम की संगत करी है, तो मेरा हमेशा हारमोनियम का अभ्यास बना रहा। यानी कोई फलां सिंगर पहली से गा रहा है, कोई दूसरी से गा रहा है, कोई तीसरी सफ़ेद से, कोई चौथी काली से है, कोई साढ़े चार से, कोई पांचवी सफ़ेद से, कोई ना कोई कहीं ना कहीं से गाता रहा। मैं खुद ना खुद ब खुद गाता रहा, कभी यहाँ से कभी वहाँ से, तो मेरा हाथ हमेशा चलता रहा। तो वो चलत में रहा, इस वजह से मेरे थाटों का अभ्यास होता रहा। खुद ब खुद मैं एक थाट को किसी और जगह से निकालना चाहूँ तो मुझे देर नहीं लगती, तुरंत मैं स्विच कर पाता हूँ, हाथ स्केल चेंजर बन चुका है। और यही मैं अलग अलग गाने सुनता रहा फलां व्यक्तियों के, तो वो तैयार करता रहा। अगर ये माहौल आपके पास है तो तो ठीक है, अगर नहीं है तो आपको मेरे पिताजी के बन, द्वारा बनाया गया बारह सौ पेज के अलंकारों के जाल जो है उससे गुजरना होगा। अब वो कैसे बन जाता है, आप दस पेज के स्वरांगिनी के दस पेज के जो अलंकार हैं, अलग अलग प्रकार के अलंकार हैं, वो आप बजाते हैं फलां एक थाट में, बिलावल में, फिर भैरवी में, फिर कल्याण में, और एक पिच से बजाते हैं। वही काम आप किसी दूसरे पिच से करते हैं, वही तीसरे पिच से। तो एक थाट में दस पेज, दस थाट में सौ पेज, और यही काम बारह जगह से तो बारह सौ पेज बन जाते हैं आपके। अब आप चाहो तो इतना काम करो, वरना आप इतना सा भी कर सकते हो कि हर एक पिच में एक एक अलंकार एक एक थाट में तो बजा ही सकते हो, है ना। यानी कि यहां से बिलावल बजाया, भैरवी, कल्याण, भैरव, इस तरह से यहां से बजाया, यही काम यहां से किया। एक एक अलंकार तो एटलीस्ट कर ही सकते हो, लेकिन एक अलंकार में रवा नहीं होगा, ये मैं बता दूं। एक अलंकार में वो पिच, वो थाट उस जगह से आपके हाथ में बैठेगा नहीं। आपको कम से कम सात आठ अलंकार तो करने ही पड़ेंगे, और वो भी बार बार घिसना पड़ेगा। रोजाना का काम है ये, एक बार करके रख देने का काम नहीं है कि एक बार हो गया अब तो हम राग पर आ गए, अब तो राग का चलन सीखेंगे, अब तो उसकी ज़रूरत ही नहीं है ना। अगर वो ज़रूरत नहीं है तो वही वाली बात है कि विद्या का अभ्यास नहीं करो तो उसका विनाश हो जाता है खुद ब खुद, ठीक है। तो अपनी विद्या को बनाए रखें, उसको करते रहें, बार बार गाते बजाते रहें ताकि वो नित्य नया नवीन बना रहे, ठीक है। शुक्रिया ये वीडियो देखने के लिए। ऐसे ही हमारे वीडियोस देखिए, whatsapp पर संपर्क कीजिए अगर आपको Online Classes सीखनी है, जाननी है, लेकिन हाँ कॉल्स मत कीजिए, मैं बार बार कह चुका हूँ, whatsapp पर ही संपर्क कीजिए और आपको जवाब में जो वीडियोस मिलेंगे उनको देखिए। अगर क्लास ज्वाइन करनी है तो आपको ग्रुप क्लास, पर्सनल क्लास, सबकी डिटेल्स वहीं मिल जाएंगी। शुक्रिया।